हेलो, कैसे हो फ्रेंड्स? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज जो लेके आई हूँ ये है मॉक टेस्ट थ्री। इससे पहले फ़र्स्ट और सेकंड डाला था, बट बहुत कम बच्चे जो हैं वो पार्टिसिपेट कर रहे हैं इन टेस्ट में। बहुत कम जो हैं रिप्लाई कर रहे हैं। कुछ एक हैं जैसे पायल होगी, दीक्षा, किरण, रेखा, सिर्फ यही है गर्ल्स जो पार्टिसिपेट कर रही हैं, जो इनका आंसर देती हैं, एटलीस्ट ट्राई तो करते हैं और बहुत अच्छे कर रहे हैं ये सारे। तो फ्रेंड्स, आप भी हो सके तो पार्टिसिपेट कीजिए ताकि आपको पता चले कि आपको कितने क्वेश्चंस आते हैं। इसमें कोई शर्म की बात नहीं है, क्योंकि आप अगर आप करोगे नहीं, देखोगे नहीं, आंसर नहीं दोगे तो मुझे भी नहीं पता चलेगा और ना आपको पता चलेगा। तो प्लीज़ आप पार्टिसिपेट कीजिए इन टेस्ट में। तो आज का मॉक टेस्ट थ्री करने से पहले हम पहले टू के आंसर देख लेते हैं। तो मॉक टेस्ट टू का पहला क्वेश्चन था, हिमाचल प्रदेश के मंडी डिवीजन के अंतर्गत कितने जिले आते हैं? तो इसमें जो है पांच जिले आते हैं, बिलासपुर, हमीरपुर, मंडी, कुल्लू और लाहौल स्पीति। तो नाम भी पूछ सकते हैं आपका आपसे। नेक्स्ट है बाबा भलकू रेल संग्रहालय कहाँ पे है? ये शिमला डिस्ट्रिक्ट में है। और ये कब खुला है? ये सात जुलाई 2011 को खुला है। मेनली बाबा भलकू जो थे उन्होंने जो है ब्रिटिशर्स की हेल्प की थी, जो शिमला कालका जो रेलवे बना है उसमें, इसलिए उनके नाम पे ये भल, बल, बाबा भलकू रेल संग्रहालय नाम रखा गया है। नेक्स्ट है हिमाचल प्रदेश की कौन सी घाटी पीच घाटी के नाम से प्रसिद्ध है? तो ये है राजगढ़ घाटी। नेक्स्ट है हिमाचल प्रदेश में स्टेट फॉरेंसिक साइंस लैब कहाँ पे है? ये है जुंगा, जो कि शिमला डिस्ट्रिक्ट में है। नेक्स्ट है नाहन में स्थित महिमा लाइब्रेरी की स्थापना किसने की? अमर प्रकाश ने की है 1926 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कैदी अपराधियों के लिए प्रसिद्ध स्थान जुब्बल नारायण कहाँ पे स्थित है? ये है कुमारसेन में। नेक्स्ट है मुगल सम्राट अकबर ने जागीर के रूप में कांगड़ा किसे दिया? ये दिया था बीरबल को। नेक्स्ट है राजा का तालाब कहाँ पे है? ये है कांगड़ा में। नेक्स्ट है लामा झील कितनी झीलों का समूह है? सात झीलों का। और लास्ट क्वेश्चन था कांगड़ा चाय को जीआई टैग कब दिया गया? तो ये गया था 2005 को। तो अब देखते हैं मॉक टेस्ट थ्री के क्वेश्चंस। फर्स्ट क्वेश्चन है सतधारा झरना कहाँ पर स्थित है, किस जिले में है ये प्लेस? कोई भी आपको जो नाम आता होगा वो लिखना है। कांगड़ा में भूकंप किस वर्ष आया? गुलेर का वह शासक जिसे शाहजहां ने शेर अफगान का नाम दिया। नेक्स्ट है केंगूर और तेनग्यूर किस समुदाय के धर्म ग्रंथ हैं? नेक्स्ट है हिमाचल प्रदेश की शिव भूमि किसे कहते हैं? नेक्स्ट है रानी का कोट किला किस स्थान पर है? नेक्स्ट क्वेश्चन है किस राज्य के राजा ने अपनी पुत्री का विवाह बंदा बैरागी से करवाया? नेक्स्ट है नगरकोट किसकी शक्ति और प्रतिष्ठा की गद्दी थी?
नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश की कौन सी नदी को लाल नदी के नाम से जाना जाता है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, आठ सौ, अठारह सौ नौ में ज्वालामुखी की संधि किसके बीच हुई थी? तो ये क्वेश्चन सारे के सारे अभी रिसेंटली करवाए हुए हैं मैंने, तो आई होप आप इनका आंसर देंगे और बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें और स्टडी अच्छे से करें।